हेलो दोस्तों, welcome back again the AK show. So दोस्तों, laal singh chaddha रिलीज हो चुकी है थिएटर्स में और अभी जस्ट मैं देख करके आ रहा हूं, तो ज्यादा आप लोग का वक्त नहीं लूंगा और चलिए इसका एक शॉर्ट रिव्यू देता हूं। तो देरी कैसी, चलिए स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, laal singh chaddha यानी कि खोदा पहाड़ निकला चूहा वाला हालत है। forest gump के एक्सपेक्टेशन से आप देखने जाओगे तो फिल्म में कुछ भी नहीं है। amir khan साहब की परफॉर्मेंस मिड हाफ तक आपको ऐसे लगेगा जैसे आप थ्री इडियट और पीके मूवी देख रहे हो, यानी कि ओवर एक्टिंग भर भर के की गई है और उनकी बॉडी लैंग्वेज ऐसी है कि जैसे आपने इनको पहले भी थ्री इडियट और पीके मूवी में ऐसा करते हुए देखा गया है। forest gump मैंने ऑलरेडी देखी और forest gump किसने नहीं देखी, वो एक आइकॉनिक मूवी है, tom hanks की ऑस्कर विनिंग परफॉर्मेंस है और आप उसी को एक्सपेक्टेशन लेके जाओगे देखने। मिड हाफ तक इतना बोरिंग फील कराती है मूवी के, मतलब ऐसा लगता है कि forest gump में जो हम मतलब एक नेचुरल एक्टिंग हमें tom hanks की जो दिखाई है और जो उन्होंने जो कहानी को जो बेस को पकड़ा है, forest gump का एडॉप्टेशन है इस ये मूवी और amir khan साहब ने इतना निराश किया है। लास्ट के क्लाइमेक्स में थोड़ा सा हम इमोशनल हो जाते हैं क्योंकि forest gump आपने देखेंगे तो forest gump में भी लास्ट में वैसा ही है क्रिएट किया है कि जो इमोशनली अटैच करता है ऑडियंस को, उसके फैंस को और दर्शकों को काफी अटैच करता है। जब फर्स्ट डे laal singh chaddha का ट्रेलर रिलीज हुआ था उसी टाइम से मुझे यह समझ में आ गया था और काफी लोगों को समझ में आ गया था कि थ्री इडियट और पीके के कुछ बॉडी लैंग्वेज, उस कैरेक्टर की कुछ बॉडी लैंग्वेज को इन्होंने यहां अडॉप्ट किया है। amir khan साहब ने एक जीनियस एक्टर माने जाते हैं, एक वर्सटाइल एक्टर माने जाते हैं, लेकिन इस मूवी में उनकी रिपीटेशन ही नजर आ रही है मुझे। amir khan साहब की धूम थ्री देखेंगे, सेकंड एक कैरेक्टर था छोटे भाई का, वो भी सेम इसी बॉडी लैंग्वेज पर ही आधारित है। आप थ्री इडियट कहें, धूम थ्री कहें या आप पीके, इन तीनों के बॉडी लैंग्वेज को अडॉप्ट करके laal singh chaddha में इसको तराशा है। forest gump जैसी बड़ी मूवी को अगर आप एक इतने बड़े स्केल पे आप दिखाने जा रहे हो, दर्शकों को देखने जा रहे हो और इतने सालों बाद अगर आपकी फिल्म देखने को मिल रही है amir khan साहब की, तो मतलब मैं मेरी तरफ से मैं बहुत निराश हुआ हूं इस फिल्म को देख करके। naga chaitanya की बात करूं तो naga chaitanya एक मुझे ऐसा लगता है कि naga chaitanya का बहुत कम स्क्रीन टाइमिंग था। अगर उसकी फिल्म में कोई और भी इस कैरेक्टर को करता तो कोई प्रॉब्लम नहीं होती। naga chaitanya का बहुत छोटा काम है, जितना उनकी स्क्रीन टाइमिंग था उसमें उन्होंने हंड्रेड परसेंट दिया। सो करीना कपूर जो काफी टाइम से इन्होंने भी कमबैक किया अपनी इस फिल्म से, जितना उनको दिया गया उतना ही काम किया उन्होंने। इतनी ज्यादा पावर पैक परफॉर्मेंस किसी की किसी भी कैरेक्टर की नहीं है। फिल्म की म्यूजिक की बात की जाए तो जब तक आप फिल्म देखते रहोगे तो फिल्म के गाने और फिल्म के म्यूजिक और बीजीएम से आप थोड़ा कनेक्ट तो करते रहोगे, बट जैसे ही आप थिएटर से निकलोगे तो आप सब भूल जाओगे। अरिजीत के गाए दो तीन गाने हैं उसमें जो थिएटर्स में आपको देख करके अच्छा तो लगेगा लेकिन गुनगुनाने का मन नहीं करेगा, क्योंकि हम थिएटर से जब बाहर निकलते हैं तो गाने हम भूल जाते हैं कि हमने गाना कौन सा सुना। फिल्म जब तक हमें इमोशनली कनेक्ट नहीं करेगी तो हम म्यूजिकली भी उससे कनेक्ट नहीं हो पाएंगे। सो, पिछले चालीस पचास सालों में जो जो इवेंट हुए हैं इंडिया में, जो जो बड़े घटनाएं हुई हैं, उन सबको कनेक्ट किया गया है इस फिल्म में। शाहरुख खान का भी छोटा सा कैमियो दिया गया है इसमें।
कोशिश की गई है कि काफी काफी चीजों को कनेक्ट किया जाए। जैसे forest gump में एक अमेरिकन हिस्ट्री को दिखाया था, यहाँ एक इंडियन हिस्ट्री को दिखाया गया है। मैंने जैसे अपने पिछले रिव्यू में भी, ट्रेलर के रिव्यू में भी देखने देख करके यही कहा था कि अगर आप एंटरटेनमेंट मूवी बनाओगे क्यों नहीं जाएंगे लोग देखने। थ्री इडियट को लोगों ने बॉक्स ऑफिस पे ताबड़तोड़ कमाई की, दंगल लोगों ने देखी, लोगों ने धूम थ्री देखी, हर ऑडियंस ने आप पे प्यार बरसाया है, तो इस पे भी प्यार बरसाएगी। इस फिल्म से बहुत डिसअपॉइंट हुआ हूं मैं। आज रक्षाबंधन का ओकेजन है और प्योर डे है, कुछ लोग का वर्किंग डे है, कुछ लोग का ऑफ है, और मैंने कई बार इससे पहले भी फर्स्ट डे फर्स्ट शो देखे हुए हैं, बट amir khan इतने बड़े इंडिया के सुपरस्टार है और उनकी मैंने पिछ, पिछली मूवीज भी देखी हैं फर्स्ट डे फर्स्ट शो, लेकिन मैं आपको एक पिक्चर दिखाता हूं आज फर्स्ट डे फर्स्ट शो की। अब अगर यही स्थिति रही, यानी कि आप सोचिए फर्स्ट डे फर्स्ट शो में मुझे सिर्फ पूरे थिएटर में पांच से छह लोग दिखाई दिए। आप सोचिए अगर बॉलीवुड की यही स्थिति रही, वैसे तो ये मॉर्निंग शो था, बट मॉर्निंग शो में भी एटलीस्ट थर्टी फोर्टी पीपुल्स तो रहते ही रहते थे। बॉयकॉट जैसी स्थिति तो बनी हुई है, बट इतने टाइम बाद अगर आप कमबैक कर रहे हो और कोई आपकी फिल्म देखने आ नहीं रहा है, बॉलीवुड को अभी फोकस करना पड़ेगा अपनी चीजों पे, अपने बयानबाजी को लेकर के, अपनी जो छोटी मोटी जो चीजें ट्रोलिंग पे जो उनके चल जाते हैं वो उन चीजों से हट करके इंटरटेनिंग मूवी ज्यादा बनानी पड़ेगी जिससे ऑडियंस उनकी तरफ खींची चली आए। अगर यही परफॉर्मेंस हमको हर चीज देखने को कंटिन्यू मिलती रहेगी तो बॉलीवुड का भगवान भला करे। सो, दोस्तों आज का ये वीडियो था ये मेरा laal singh chaddha के रिव्यू को लेकर के। आपको मेरा आज का वीडियो कैसा लगा प्लीज कमेंट सेक्शन में जरूर बताना, और अगर आपने फिल्म देख ली है तो प्लीज अपने कमेंट सेक्शन में मुझे अपना रिव्यू बताओ कि आपको ये फिल्म कैसी लगी। ये सिर्फ मेरा एक पॉइंट था मेरे आइज से कि मैंने क्या देखा और मैंने क्या फील किया और क्या होना चाहिए क्या नहीं होना चाहिए। आपने अगर ये फिल्म देखी है तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में मुझसे बताओ, शेयर करो और अपना फीडबैक मुझे दो। सो, फिर से मिलता हूं, और अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ इसको subscribe भी कर लीजिएगा, लाइक करिएगा और कमेंट तो प्लीज़ करिए करिए। सो, दोस्तों फिर मिलता हूं ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियो लेकर के। नमस्कार, the AK show में।